नमस्कार आप सभी को। चलिए आज आपको इनकम टैक्स कैलकुलेट करना सिखाते हैं, यानी कि आपको सीए की ट्रेनिंग देते हैं, यानी कि इनकम टैक्स पर बेस्ड एक DI सॉल्व कराते हैं। ये इंफॉर्मेशन आपके सामने है। The following is the rate of income tax for different income groups, है ना। इस तरीके से एक इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है, है ना। ये पूरी इंफॉर्मेशन है, इसका आप एक बार खुद से स्क्रीनशॉट लो और ज्यादा नहीं, सिर्फ एक पहला सवाल ट्राई कर लो, ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन ट्राई कर लो, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका इसको ट्राई कर लीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन ये है और सेकंड क्वेश्चन ये है, ठीक है। ये केवल दो सवाल आप ट्राई कर लीजिए और फिर उसके बाद सॉल्यूशन देखिएगा, राइट। चलिए, तो उम्मीद करता हूं कि आपने ट्राई कर लिया होगा इसको और आप जरा इसको सॉल्व करते हैं। देखो, this is the rate of income tax, मतलब एक लाख रुपए तक अगर किसी की इनकम है तो जो टैक्स उसे देना पड़ेगा वो जीरो परसेंट, यानी कोई टैक्स नहीं लगता। एक लाख तक की इनकम टैक्स फ्री है। एक लाख से डेढ़ लाख रुपए तक टेन परसेंट ऑफ इनकम जो है टैक्स लगता है, and that is in excess of one lakh. इसका मतलब आप समझ रहे हो, जैसे कि अगर सपोज करो किसी की इनकम है एक लाख बीस हजार रुपए, है ना, टैक्स स्लैब्स इसी तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं इनकम टैक्स। एक लाख रुपए तक तो जीरो टैक्स है, मतलब इसको मैं दो पार्ट्स में ब्रेक करूंगा, एक लाख रुपए और बीस हजार रुपए। तो एक लाख रुपए तक जो टैक्स है वो क्या है, जीरो, और जो बीस हजार रुपए है उस पर जो टैक्स लगेगा वो लगेगा टेन परसेंट। टेन परसेंट मतलब इसका टेन परसेंट यानी टू थाउजेंड, यानी जो टोटल टैक्स हुआ वो कितना हुआ, दो हजार रुपए। यस, बात समझ गए। टैक्स स्लैब का मतलब समझ आ रहा है कि अगर किसी की इनकम एक लाख बीस हजार है तो एक लाख तक जीरो टैक्स है, जो रिमेनिंग बीस हजार है वो इस रेट के अकॉर्डिंग यानी टेन परसेंट उस पर टैक्स लगेगा। तो अगर किसी की इनकम एक लाख बीस हजार है तो सपोज उसको दो हजार रुपए टैक्स देना पड़ेगा। अभी मैं और कंडीशंस यानी इन्वेस्टमेंट वगैरह की बात नहीं कर रहा। इसी तरीके से डेढ़ लाख से पांच लाख तक की अगर इनकम है किसी की, ठीक है, तो डेढ़ लाख तक तो ऊपर यहां तक की तरह, मतलब ये जो स्कीम है जो यहां पर रेट है उसके अकॉर्डिंग टैक्स लगेगा। और डेढ़ लाख से ऊपर जितनी भी इनकम है, लेट सपोज किसी की इनकम चार लाख रुपए है, तो चार लाख रुपए में डेढ़ लाख तक तो एक लाख पर जीरो परसेंट, फिर दस परसेंट, एक से डेढ़ के बीच में, और फिर डेढ़ से चार के बीच में जितनी भी इनकम आ रही है उस पर बीस परसेंट टैक्स लगेगा। And similarly more than five lakh अगर इनकम है, ठीक है, तो पांच लाख तक तो ऊपर वाली स्कीम्स की तरह, और उसके बाद जितनी भी इनकम पांच लाख से ज्यादा है उस पर तीस परसेंट टैक्स लगेगा, राइट। इस तरीके से। इसके अलावा देखो इनकम टैक्स आप बचा सकते हो किस तरीके से। Tax is always calculated on income after deductions ठीक है, डिडक्शंस मतलब जो आपकी इनकम है उसमें आप कुछ कम कर सकते हो, जो इनकम है उसको कम दिखा सकते हो। कैसे? डिडक्शंस के थ्रू। डिडक्शंस क्या क्या है यहाँ पर आप देखो। पहला डिडक्शन है maximum of rupees one lakh per year on investment in specified securities. तो एक लाख रुपए तक का आपने इन्वेस्ट किया पैसा, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, अप टू वन लाख, एक लाख रुपए तक, है ना, उससे ज्यादा इन्वेस्ट आप नहीं कर सकते इसमें। इन्वेस्ट आप कितना भी करो लेकिन एक लाख से ज्यादा आपको उसमें छूट नहीं मिल रही है। Maximum of rupees three lakhs per year on as housing loan repayment. अगर आपने कोई हाउस लोन ले रखा है उसका रीपेमेंट आप कर रहे हो तो उस पर आप तीन लाख रुपए तक अगर पे कर रहे हो, तीन लाख या उससे कम, राइट, तीन लाख रुपए मतलब जितना भी आप रीपेमेंट कर रहे हो उसमें तीन लाख रुपए या उससे कम तक आपको क्या मिल सकती है, डिडक्शन मिल सकती है टैक्स में, राइट। तो ये जो पैसा आपने हाउसिंग लोन के लिए रीपे किया है वो आपकी इनकम में से माइनस कर दिया जाएगा और बची हुई इनकम पर आपको टैक्स देना पड़ेगा, राइट। अच्छा, eligibility for housing loan, housing loan के लिए एलिजिबिलिटी है, हर कोई हाउसिंग लोन के लिए एलिजिबल नहीं है। Minimum annual income of rupees one lakh, कम से कम उसकी एक लाख रुपए इनकम होनी चाहिए तब वो बंदा हाउसिंग लोन ले सकता है। And annual repayment less than और equal to twenty percent of annual annual income, मतलब जो हाउसिंग लोन का आप रीपेमेंट शो कर सकते हो वो कितना कर सकते हो, लेस देन और equal to twenty percent of your income, यानी कि जो भी आपकी इनकम है उसमें ज्यादा से ज्यादा आप उसका बीस परसेंट हाउसिंग लोन रीपेमेंट दिखा सकते हो। एक आखिरी point, there is a service tax of ten percent on the tax paid at the rate of thirty percent. तीस परसेंट वाली स्लैब में अगर आप आते हो, मतलब आपकी इनकम पांच लाख से ज्यादा है, तो जितना जितने अमाउंट पर आपने तीस परसेंट टैक्स पे किया है उस टैक्स का दस परसेंट और आपको पे करना पड़ेगा सर्विस टैक्स के रूप में, है ना। तो इस तरीके से आप अपने खजाने में से कुछ पैसा सरकार के खजाने में दे रहे हैं और ये इसके रूल्स हैं, ठीक है, सिंपल रूल्स हैं। तो पहला सवाल यहां पर जो मेरे पास आ रहा है वो ये आ रहा है कि what can be the maximum income of a person for the person income for which one need not to pay any tax. एक पर्सन जिसको टैक्स नहीं देना उसकी ज्यादा से ज्यादा इनकम क्या हो सकती है, है ना। तो इसको एक बार आप खुद से ट्राई कीजिए, उम्मीद करता हूं आपने एक बार ट्राई जरूर किया होगा। इसको खुद से पहले बनाने की कोशिश करो कि बना पा रहे हो या नहीं और आपका आंसर क्या आ रहा है। तो चलिए चेक करते हैं।
देखो पर्सन पर टैक्स कब नहीं लगता, जब उसकी इनकम एक लाख रुपए तक है, है ना, जब उसकी नेट इनकम एक लाख रुपए तक है तब उसको टैक्स जीरो देना पड़ता है। तो अगर मैं मान लेता हूं कि जो पर्सन है उसकी इनकम है एक्स, ठीक है, तो सबसे पहले वो इसमें से ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट जो है हाउसिंग लोन रीपेमेंट के लिए दिखा सकता है, राइट, यस और नो। अगर पर्सन के हाउसिंग लोन रीपेमेंट की बात करें तो वो बीस परसेंट तक उसको दिखा सकता है, है ना, और इतना छूट उसको इनकम में मिल जाएगा, टैक्स में मिल जाएगा। मतलब ये जो हाउसिंग लोन रीपेमेंट उसने दिया है उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, और वो कितना दे सकता है, बीस percent of his income, right. तो जो भी उसकी इनकम है एक्स, उसका बीस परसेंट उसने हाउसिंग लोन रीपेमेंट कर दिया, राइट, इसका twenty percent housing loan repayment कर दिया, ठीक है। तो इतना यहां से चला गया, तो इस बचे हुए अमाउंट पर टैक्स लगना चाहिए। और उसके अलावा सिक्योरिटीज में जो उसने इन्वेस्ट किया है वो एक लाख रुपए तक का उस, वो उसमें बेनिफिट ले सकता है, राइट, ठीक है। तो इनकम में एक लाख रुपए का डिडक्शन और आप कर सकते हो, एक लाख रुपए का। तो इस अमाउंट पर आपको टैक्स लगना चाहिए, और ये जो अमाउंट है वो किसके बराबर होना चाहिए, एक लाख रुपए के बराबर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब ये अमाउंट मैक्सिमम एक लाख रुपए के बराबर होगा तब उस पर टैक्स लगेगा जीरो। आप समझ रहे हो? अप्रोच सीखिए, देखिए कि अगर पर्सन की इनकम एक्स थी तो उसने बीस परसेंट का तो हाउसिंग लोन रीपेमेंट जो किया है वो डिडक्ट हो गया इनकम में से, है ना, तो इसका बीस परसेंट चला गया। एक लाख रुपए और वो बचा सकता है। कैसे बचा सकता है? सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करके। तो सपोज कीजिए उसने एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए, है ना, क्योंकि उसे ज्यादा से ज्यादा टैक्स बचाना है ना, तो मैं ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट उसको, मैं ये चाहूंगा कि वो ज्यादा से ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करे, जितना ज्यादा इन्वेस्ट करेगा उतना टैक्स वो बचा पाएगा। तो मैंने मैक्सिमम अपर लिमिट ली, एक लाख रुपए सपोज उसने इन्वेस्ट कर दिया, उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो टैक्सेबल इनकम क्या हुई इसकी, ये this is that person's taxable income, right? Person's taxable income is this much, and that taxable income must be maximum one lakh. Up to one lakh कोई भी टैक्स नहीं लगता, और वो पर्सन कोई टैक्स देना भी नहीं चाहता, और ऐसे में उसको अपनी इनकम भी मैक्सिमाइज करनी है, मैक्सिमम इनकम करनी है, तो मैं अपर लिमिट लेकर चलूंगा एक लाख, है ना। तो अब यहां पर इसको सॉल्व कर लेते हैं। This is point eight x, point eight x बराबर वन प्लस वन हो गया टू, पॉइंट एट का मतलब हो गया फोर बाई फाइव एक्स बराबर टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी ten by four, that is what two point five lakhs. तो पर्सन की जो मैक्सिमम इनकम हो सकती है वो हो सकती है टू पॉइंट फाइव लैक्स, उस पर उसे कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। आप देखो टू पॉइंट फाइव लैक्स को इस तरीके से ब्रेक करो, टू पॉइंट फाइव लैक्स में सबसे पहले उसने बीस परसेंट निकाल दिया, इसका बीस परसेंट हो गया पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव चला गया तो बचा कितना टू, ठीक है, इसमें से पॉइंट फाइव चला गया बीस परसेंट, तो टू लैक्स बचा, और एक लाख रुपए उसने सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर दिया तो एक लाख यहाँ कम हो गया तो बचा एक लाख, तो उसकी नेट इनकम एक लाख आ रही है जिस पर टैक्स उसको कितना देना पड़ेगा, जीरो देना पड़ेगा, राइट, इस तरीके से। अगला सवाल देखिए, what is the minimum tax to be paid by a person with an annual income of rupees ten lakh. दस लाख रुपए की उसकी इनकम है, एनुअल इनकम, और वो चाहता है कम से कम टैक्स दे। टैक्स अगर कम से कम देना है तो डेफिनेट जाहिर सी बात है कि उसको इन्वेस्टमेंट अपना ज्यादा से ज्यादा रखना पड़ेगा। तो मैं ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट लेकर चलूंगा कि अगर उसकी इनकम दस लाख रुपए है तो बीस परसेंट यानी इसका बीस परसेंट दो लाख रुपए उसने हाउसिंग लोन रीपेमेंट के लिए इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है, और एक लाख रुपए उसने और सिक्योरिटीज में डिपॉजिट कर दिया, तो फाइनली जो टैक्सेबल इनकम है ये आई उसकी seven lakh. This is taxable income जिस पर टैक्स लगना चाहिए। अब इस पर टैक्स लगाते हैं इन रूल्स के अकॉर्डिंग, राइट। तो इसको हम ऐसे डिवाइड करते हैं, इसमें से सबसे पहले एक लाख रुपए, एक लाख रुपए तक पर तो कोई टैक्स नहीं है, जीरो, इस पर टैक्स आ गया जीरो। अब एक लाख से डेढ़ लाख तक है ना, एक लाख से डेढ़ लाख तक कितना हो गया, पॉइंट फाइव। भाई एक लाख और डेढ़ लाख के बीच में कितना अमाउंट आ रहा है, पचास हजार रुपए, यानी पचास हजार रुपए या we can say point five lakhs, ठीक है, point five lakhs, this is one lakh, ठीक है। तो इस पॉइंट फाइव लैक्स पर आपको कितना पेमेंट देना पड़ेगा, कितना टैक्स देना पड़ेगा, टेन परसेंट। तो इसका टेन परसेंट कितना हो गया, फिफ्टी थाउजेंड, यस फिफ्टी थाउजेंड। अब कितना आया, इसके बाद डेढ़ लाख से पांच लाख तक कितनी हो गई, पांच और पांच माइनस डेढ़, फाइव माइनस वन पॉइंट फाइव कितना हो गया, थ्री पॉइंट फाइव लैक्स। तो ये जो साढ़े तीन लाख रुपए का स्लैब है थ्री पॉइंट फाइव लैक्स, इस पर आपको कितना टैक्स देना पड़ेगा, इस पर आपको देना पड़ेगा ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो इसका ट्वेंटी परसेंट यहां हो गया टेन परसेंट, यहां हो गया ट्वेंटी परसेंट, यहां हो गया जीरो परसेंट। तो ये कितना हो गया इसका ट्वेंटी परसेंट। देखो साढ़े तीन लाख का दस परसेंट होता है पैंतीस हजार, तो बीस परसेंट कितना हो गया उसका डबल यानी सत्तर हजार, राइट। और इसके बाद आखिरी, अब मेरे पास फाइनल कितना बचा, पांच लाख हो चुका है। आप देखो साढ़े तीन प्लस आधा प्लस एक, टोटल हो गया पांच लाख, बचा दो लाख। तो इस दो लाख की अगर हम बात करें तो इस दो लाख पर आपको कितना टैक्स देना पड़ेगा, तीस परसेंट, राइट। तो इस पर मैंने टैक्स दिया तीस परसेंट, दो लाख का तीस परसेंट होता है भाई साठ हजार। लेकिन यहां पर आप एक बात मत भूल जाना गलती से भी, यहां पर एक रूल था कि जितने अमाउंट पर आपने तीस परसेंट टैक्स दिया है ना, उस टैक्स का दस परसेंट आपको सर्विस टैक्स भी देना पड़ेगा, है ना। उस टैक्स का दस परसेंट जो टैक्स आपने दिया है तीस परसेंट वाली स्लैब में, टैक्स का दस परसेंट आपको सर्विस टैक्स भी देना पड़ेगा। तो दस परसेंट इसका कितना हो गया, छह हजार रुपए, ये आपने सर्विस टैक्स दिया। तो सारे टैक्स मिलाकर कितने हो गए, अगर मैं इनको ऐड करूं तो सात और पांच बारह, बारह प्लस छह ये हो गया देखो एक सेकंड, पॉइंट फाइव लैक्स का टेन परसेंट मतलब पॉइंट फाइव लाख मतलब पचास हजार ना, पचास हजार का दस परसेंट हो गया पांच हजार। अब ऐड करो सात और छह तेरह, तेरह और यानी एक लाख तीस हजार और ये हो गया ग्यारह हजार, तो कुल मिलाकर हो गया एक लाख इकतालीस हजार। तो जो नेट टैक्स मेरे पास आ रहा है एक लाख इकतालीस हजार आ रहा है और यही मेरा आंसर है one point four one lakhs. Clear? Yes. एक और सवाल देखते हैं। Find the difference between minimum and the maximum tax that one has to pay on the annual income of rupees six lakhs, right? छह लाख की इनकम पर पर्सन को मिनिमम कितना टैक्स देना पड़ेगा और मैक्सिमम कितना देना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं मिनिमम टैक्स वाला केस कैलकुलेट करता हूं। मिनिमम वाला केस, मिनिमम उसे कब टैक्स देना पड़ेगा? जब वो इन्वेस्टमेंट ज्यादा से ज्यादा करे। इन्वेस्टमेंट के लिए उसकी टैक्सेबल इनकम क्या होगी? देखो सबसे पहले उसकी इनकम है छह लाख, उसमें से बीस परसेंट माइनस कर दिया, बीस परसेंट यानी इसका कितना हो गया वन पॉइंट टू, तो वन पॉइंट टू माइनस किया तो कितना बचा फोर पॉइंट एट। और फिर इसमें से एक लाख रुपए उसने सपोज सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर दिया तो वो भी इनकम में से कम हो जाएगा, तो नेट उसकी जो टैक्सेबल इनकम आएगी थ्री पॉइंट एट लैक्स आएगी, राइट। इस पर टैक्स लगना चाहिए तीन लाख अस्सी हजार पर। तो थ्री पॉइंट एट को अगर मैं स्प्लिट करूं तो सबसे पहले एक लाख रुपए तक आपको कितना टैक्स देना है, जीरो। फिर ये हो गया पचास हजार यानी पॉइंट फाइव, अभी अभी कैलकुलेट किया था, पचास हजार का दस परसेंट आपको देना है पांच हजार रुपए, राइट। फिर कितना बचा, तो डेढ़ लाख से पांच लाख तक, तो पांच लाख तो इसकी इनकम है भी नहीं, तो कितना हो चुका है डेढ़ लाख, है ना। तो उसकी इनकम टोटल कितनी है थ्री पॉइंट एट, है ना। थ्री पॉइंट एट में से वन पॉइंट फाइव माइनस किया, ये कितनी हो चुकी है डेढ़ लाख हो चुकी है। थ्री पॉइंट एट में से वन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो कितना बचेगा टू पॉइंट थ्री लैक्स, है ना। ये जो टू पॉइंट थ्री लैक्स है, पांच लाख से ऊपर तो इसकी इनकम है नहीं ना, तो अगली स्लैब तो हमें देखने की जरूरत नहीं है। इसमें कितना परसेंट लगता है बीस परसेंट, तो बीस परसेंट इसका कितना हो गया देखो दो लाख तीस हजार का दस परसेंट हो गया तेईस हजार, तो बीस परसेंट हो गया छियालीस हजार, फोर्टी सिक्स थाउजेंड, राइट, सही लिखा है। तो उसको मिनिमम टैक्स जो देना पड़ा वो इन सब का सम देना पड़ा, तो इनका सम कितना हो गया fifty one thousand. This is minimum tax he has to pay. Maximum tax वो कब देगा, जब वो कुछ भी पैसा इन्वेस्ट नहीं करता है, पूरा का पूरा छह लाख रुपए पर वो टैक्स दे देता है, है ना। तो मैक्सिमम टैक्स वाला केस अगर मैं यहां पर देखूं, मैक्सिमम टैक्स वाला केस देखिए आप, पूरा छह लाख रुपए पर वो टैक्स दे रहा है, तो छह लाख रुपए में सबसे पहले एक लाख रुपए पर तो जीरो टैक्स, उसके बाद पॉइंट फाइव लैक्स यानी एक से डेढ़ लाख के बीच में पांच हजार रुपए का टैक्स बनेगा, राइट। उसके बाद डेढ़ से पांच तक, डेढ़ से पांच तक मतलब साढ़े तीन लाख, और इसका बीस परसेंट अभी हमने निकाला था सत्तर हजार रुपए, ये टैक्स बना। और उसके अलावा फिर कितना बचा, ये हो गया पांच लाख, एक लाख और बचा, उस एक लाख पर उसे देना है तीस परसेंट, तीस परसेंट इसका कितना हो गया भाई, सत्तर हजार रुपए, सॉरी तीस हजार रुपए, एक लाख का तीस परसेंट तीस हजार हुआ ना, तीस हजार रुपए। और इस पर आप टेन परसेंट सर्विस टैक्स भी देंगे यानी तीन हजार रुपए। तो सब मिलाकर आपने कितना टैक्स दिया आप देखो, सत्तर हजार प्लस तीस हजार एक लाख, एक लाख प्लस आठ हजार मतलब एक लाख आठ हजार रुपए आपने टैक्स दिया है, ठीक है। तो मिनिमम और मैक्सिमम के बीच का अंतर क्या है, तो मैक्सिमम टैक्स आप दे रहे हो एक लाख आठ हजार रुपए और मिनिमम टैक्स आप दे रहे हो कितना, इक्यावन हजार। तो डिफरेंस कितना आ रहा है इनमें, फिफ्टी सेवन थाउजेंड, सत्तावन हजार जो आप बचा सकते थे वो आपने नहीं बचाए और आपने सपोज मैक्सिमम टैक्स दिया तो अंतर आएगा सत्तावन हजार का, यानी कि ऑप्शन सी, राइट, क्लियर। चलो एक सवाल आपके लिए होमवर्क है, इसको सभी लोग ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताएं। तो ये DI आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो आप दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, है ना, वीडियो को लाइक कर सकते हो, और अगर आप चैनल पर नए हो तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so much.